मंगलवार को हुई बेमौसम बारिश के कारण वाड़ी में पेड़ और बिजली का खंभा गिरने से कई लोगों को भारी नुकसान हुआ है।
घरों पर पेड़ गिरने से नुकसान भी हुआ। सत्यसाई सोसाइटी में ठफकर के घर के पास एक आम का पेड़ गिर गया। वराटे के घर के सामने का बिजली का खंभा गिर गया। सौभाग्य से कोई अप्रिय घटना नहीं हुई। टाटा कार भी इस मौके पर सड़क किनारे खड़ी थी, लेकिन सौभाग्य से कोई नुकसान नहीं हुआ। चंद्रशेखर ढोले ने बताया कि मैंने 16 अप्रैल 2021 को बिजली विभाग को पेड़ की छटनी करने ज्ञापन दिया था। जानकारी दी थी कि पेड़ बड़ा हो गया है, इसे जल्द से जल्द काट ले, अन्यथा कोई दुर्घटना हो सकती है। महावितरण विभाग की ओर से उन्हें बताया गया कि पेड़ों को काटने की ज़िम्मेदारी हमारी है, नगर परिषद को काटने के लिए बोला है। नगर पालिका के अधिकारी के पास भेजने की सलाह महावितरण अधिकारी ने दी। नगर परिषद और महावितरण विभाग को पेड़ से खतरे की संभावना के बारे में सूचित करने के बाद भी पेड़ को नहीं काटा गया। अब अचानक पेड़ गिरने से जिम्मेदार कौन है? जब घर मालिक ने खुद पेड़ काटने की कोशिश की तो नगर पालिका कर्मचारियों ने पूछा कि क्या उसने पेड़ काटने की अनुमति ली है क्या? सवाल यह उठता है कि पेड़ से खतरा होने के बाद नगर पालिका महावितरण नहीं काट रहा, मालिक काट रहे हैं तो सवाल कर रहे हैं। यदि कुछ जनहानि होती तो कौन जिम्मेदार होता? यह सवाल नागरिक पूछ रहे हैं। पेड़ काटने की ज़िम्मेदारी बिजली विभाग की नहीं, नगर परिषद की है। हमें ज्ञापन मिला था, पेड़ से टूटे तार को उठाया गया। वहीं रूपेश मेश्राम अभियंता वाड़ी विद्युत विभाग ने कहा कि मुझे इस संबंध में कोई जानकारी नहीं है, क्योंकि मैं चार दिनों से प्रभारी हूं। इसकी पूछताछ करके जानकारी दूंगा। वाड़ी से INBCN news के लिए सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।